नमस्कार dosto, mai ranjan kumar ap logo ko is blog में एक बार फिर से स्वागत करता हूं। मैं फिर से कुछ सवाल लेके आ गया हूं जो आप ही लोगों के द्वारा पूछा हुआ है, मेरे वीडियो पर मतलब पूछा हुआ है सवाल है। तो चलिए मैं वीडियो शुरू करता हूं। इसके पहले अभी तक आपने मेरे channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी दबा लीजिए ताकि मैं वीडियो डालूँ तो आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं उन दोस्तों से मैं बात करना चाहता हूँ जो मतलब बीस तारीख को ज्वाइनिंग है जिनका, और वो corona पॉजिटिव आ गए हैं, चाहे किसी को टाइफाइड हो गया। एक दोस्त बोला था कि सर मुझे तो टाइफाइड हो गया है, मैं कैसे जाऊँ। तो उनके लिए मैं सजेशन देना चाहता हूँ कि सबसे पहले आपने अपने training सेंटर में पूछ लीजिए कि सर मेरे को इस तरह का प्रॉब्लम हो चुका है, मैं कैसे करूँ, आऊँ या नहीं आऊँ। कंफर्म है कि जो corona पॉजिटिव है उसको तो मना कर देगा कि नहीं आप नहीं आइए। हो सकता है आपको पाँच दिन के बाद या दस दिन के बाद या बोल दे कि corona निगेटिव होने के बाद आप ज्वाइन कर सकते हैं। देखिए घबराए नहीं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपकी जॉब जाएगी नहीं, क्योंकि बहुत सारे लोग डर रहे हैं कि सर अब मैं क्या करूं, मेरा तो जॉब चली जाएगी और रोने वाले इमोजी भेज रहे हैं, तो ये इसलिए गलत बात है। देखिए आपका जॉब जाएगी नहीं, आप बेहिचक रहिए, आप कोशिश कीजिए, मतलब इम्यूनिटी लीजिए और कोशिश कीजिए जितना जल्दी आपके अंदर रिकवरी हो जाए, जो corona पॉजिटिव है वो निगेटिव हो जाए। और फिर आप देखिए, कहने का मतलब है बहुत सारे दोस्त हमसे पूछ रहे हैं कि सर अब अगर मैं बीस तारीख के बाद जाऊं तो क्या ज्वाइनिंग लेगा कि नहीं लेगा। देखिए सबसे पहले बात यह है, आपको ज़्यादा उचित रहेगा पहले उससे फ़ोन करके पूछ लीजिए। फिर भी अगर मान लीजिए कोई फ़ोन नहीं करता है, या बहुत सारे दोस्त ये भी बोल रहे हैं कि सर फ़ोन करने पर फ़ोन उठा नहीं रहा है, मैं क्या करूँ, परेशान हो गया हूँ। तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, आप बेहिचक रहिए, घर में रहिए, क्वारंटाइन रहिए, मतलब जो इलाज चल रहा है इलाज करवाइए। जब corona निगेटिव हो जाएगा या टाइफाइड आपका ठीक हो जाएगा तो आप बीस तारीख के बाद नहीं, एक तारीख के बाद जाइए, दस तारीख से पहले जाइए और जाके वहाँ पे कंडीशन बताइए। लेकिन कंडीशन के साथ ये है कि आपके पास जो रिपोर्ट पॉजिटिव आया था या टाइफाइड हुआ था उसका रिपोर्ट साथ में लेके जाना है, ओरिजिनल डॉक्यूमेंट, और डॉक्टर से लिखवा के कि मेरे को पॉजिटिव हुआ था, ये मतलब पूरा सील मोहर के साथ, मोहर के साथ, मोहर और सिग्नेचर के साथ आप लेके जाइए, कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। वैसे भी जहाँ तक मेरा को पता है, आपका ज्वाइनिंग जैसे मान लीजिए बीस तारीख है तो आने वाला दस तारीख से पहले आप जाएंगे तो आपकी ज्वाइनिंग हो जाएगी। ये मैं देखिए फिर से मैं बता रहा हूँ, पिछले वीडियो में बहुत सारे वीडियो में मैं बता चुका हूँ, इस वीडियो में बता रहा हूँ कि मैं अपना अनुभव बता रहा हूँ। मैं पहले बहुत सारे वीडियो पहले ये भी बता चुका था कि अगर मान लीजिए पहली बार आप ज्वाइन नहीं करते हैं, दूसरी बार ज्वाइन कर, करने का मौका मिलेगा कि नहीं मिलेगा, तो मैं प्रूफ के साथ एक वीडियो ही बना के डाल दिया था कि आप अगर पहली बार में ज्वाइन नहीं करते हैं तो तीन या चार महीने के बाद आपका फिर से ज्वाइनिंग लेटर आता है। इसके साथ मेरे पास कोई प्रूफ नहीं है, लेकिन इतना कन्फर्म है कि आपकी ज्वाइनिंग मतलब बीस दिन, बीस दिन के अंदर अगर जाते हैं, मान लीजिए जिस डेट से है उसका बीस दिन के अंदर लेट करके बीस दिन के अंदर, तो ज़्यादातर चांस होता है, मतलब नब्बे परसेंट चांस है कि आपका ज्वाइनिंग हो जाएगा। कंडीशन ये है कि जिस training सेंटर में आपकी ज्वाइनिंग है वहाँ की अगर रिपोर्ट नहीं भेजा, दिल्ली में रिपोर्ट जाता है कि हाँ हमारे पास इतने लड़कों का ज्वाइनिंग का मतलब प्रपोजल आया था, हाँ मेरे पास इतना ही लड़का ज्वाइन किया है, अगर वो प्रपोजल नहीं भेजा रहेगा तो आपको ज्वाइनिंग हो जाएगा। कोशिश कीजिए कि जितना जल्दी रिकवरी हो जाए, बीस तारीख के बाद अगर पच्चीस तारीख को चले जाइए, एक तारीख तक जाइए, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। फिर भी मैं एक बार और बोलता हूँ कि आप पूछ लीजिए, बहुत सारे दोस्त बोल रहे हैं कि सर आपके कहने से मैं तो ट्रेनिंग सेंटर में आ गया, यहाँ पर ज्वाइनिंग नहीं ले रहा है, बीस तारीख बोल रहा है, बीस तारीख को आइए। तो देखिए बहुत सारे ट्रेनिंग सेंटर में नहीं, आप बटालियन में गए होंगे। मेरे पास बहुत सारे दोस्तों का फ़ोन भी आ रहा है कि सर मैं तो सत्रह तारीख को ज्वाइन कर लिया, सर सोलह तारीख को ज्वाइन कर लिया, क्योंकि मेरे पास लगभग डेली ढाई सौ से दो सौ फ़ोन आ ही रहा है, किसी कोई ज्वाइन कर लिया, किसी को ज्वाइनिंग नहीं हो रहा है। क्योंकि देखिए मैं मोबाइल नंबर दे रखा हूँ, अगर आपको भी ज़रूरत है मोबाइल नंबर का तो मेरा पिछला तीन चार वीडियो देखिएगा, पूरा फुल बिना स्किप किए वीडियो देखिएगा तो आपको स्क्रीन पर डिस्प्ले पर ही नंबर मिल जाएगा, क्योंकि मैं नंबर डिस्प्ले पर ही दे रखा हूँ। इसलिए जाइए बेहिचक, मतलब इसमें डरने की ज़रूरत ही नहीं है कि मेरा नौकरी चला जाएगा, नौकरी नहीं जाएगा। आप बीस दिन के पहले जाइए, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। एक दोस्त ने मुझसे फ़ोन किया था, मैसेज किया था मतलब कमेंट में कि सर पूरा डॉक्यूमेंट जमा करना सेफ्टी रहेगा कि नहीं, मुझे तो डर लग रहा है कि कहीं गड़बड़ हो जाए, इसीलिए मैं चाह रही हूँ कि सिर्फ मैट्रिक का ही डॉक्यूमेंट जमा करूँ। तो दोस्त एक बात बताऊँ, जिसको पूरी ज़िंदगी बीस साल अपने घर में बिताया है, बीस साल के बाद जितने ज़िंदगी जीना है, आप जिस डिपार्टमेंट को सौंप रहे हैं उस पर एक छोटा सा कागज़ के टुकड़े के लिए डर रहे हैं कि कागज़ के टुकड़े मेरे गुम कर देगा। पूरा ज़िंदगी का डर नहीं है, सिर्फ कागज़ के टुकड़े का डर है। ऐसा कुछ नहीं होता है। देखिए हमने भी ज्वाइन किया है, पूरी बटालियन जितनी, सिर्फ ssb नहीं, जितना पैरामिलिट्री है, जितना आर्मी वाले हैं, सभी ने जो लड़कों का ज्वाइन जब कराता है तो सब पूरा ओरिजिनल डॉक्यूमेंट लेता है, ओरिजिनल डॉक्यूमेंट लेता है, वेरीफाई होता है। हाँ अगर ये पूछिएगा सर वेरीफाई कितने दिन बाद हो जाएगा, तो उसका देखिए आपका जितना मैं बता दूं, जितना आप डॉक्यूमेंट जमा करेंगे ए टू जेड डॉक्यूमेंट आपका जो जहां से डॉक्यूमेंट इशू हुआ रहेगा वहां पे जाएगा वेरीफाई होने के लिए। तो इस बात के लिए आप निश्चिंत रहिए। हो सकता है कि आपको साल भर भी लगे, साल भर मतलब मैं अपना बता रहा हूँ, जब हमने ट्रेनिंग ट्रेनिंग सेंटर से ट्रेनिंग खत्म करके अपने स्ट्रेंथ बटालियन आया था, स्ट्रेंथ बटालियन आया, मैं एक बार छुट्टी गया, छुट्टी से आया, अपना डॉक्यूमेंट निकाल लिया। मतलब आपको इतना समय मिलेगा कम से कम। वैसे भी आप इस समय ट्रेनिंग ट्रेनिंग पीरियड में आप फॉर्म भरने के लिए तो डॉक्यूमेंट ओरिज आजकल तो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट जरूरत ही नहीं है फॉर्म भरने के लिए, फोटो स्टेट घर पे रख दीजिए। इतना तो कंफर्म है कि आप अपना से फॉर्म भी नहीं भर पाएंगे, क्योंकि ट्रेनिंग सेंटर से आपको छुट्टी ही नहीं मिलेगा तो आप अपना से फॉर्म तो भरेंगे नहीं, दूसरे से भरवाएंगे तो दूसरे को जीरोक्स कॉपी दे, दे दीजिए, जो भी फॉर्म आएगा भरते रहेगा अपना, अगर भरने का दिल है तो। इतना कंफर्म रहिए, आपका डॉक्यूमेंट एक एक आपने जो आपने जो फॉर्म भरते समय जब 2018 में जो अप्लाई किया था ना फॉर्म भरते समय, वो वो भी कागज़ आपके पास जब जाइएगा, जब ज्वाइनिंग लेटर में सिग्नेचर करने के लिए, वो सब साथ में लगा हुआ रहेगा। आप जब आपके स्ट्रेंथ बी एन चले जाइएगा, जब डॉक्यूमेंट निकालने के समय जाइएगा तो देखिएगा ए टू जेड 2018 में जो आपने डॉक्यूमेंट जमा किया था फॉर मतलब जीरोक्स कॉपी, वो भी आपको वहाँ पे ट्रेनिंग सेंटर में स्ट्रेंथ बटालियन में देखने को मिलेगा। तो डरिए नहीं, आपका A to Z document safe रहेगा, हंड्रेड परसेंट सेफ रहेगा। अब जिसको पूरी ज़िंदगी देने वाली है, जिसको पूरी ज़िंदगी देने वाले हैं, उससे अगर एक कागज़ के टुकड़ा, अरे सर्टिफिकेट क्या है, कागज़ के टुकड़ा ही है ना, उसके लिए डर रहे हैं कि ये गुम कर देगा। गुम नहीं होता है, बहुत रिस्पॉन्सिबिलिटी से कोई भी काम होता है, कोई भी पैरामिलिट्री, मिलिट्री और पैरामिलिट्री जितना रिस्पॉन्सिबल है, हमको नहीं लगता है कि इस देश में कोई रिस्पॉन्सिबल है। तो उस पर शक नहीं कीजिए, वो आपका डिपार्टमेंट होने वाला है। आप बेहिचक जग में जमा कीजिए, आपका ए टू जेड कागज़ मिल जाएगा आपका। वो उसमें से जो आप फोटो जमा किए होंगे ना, वो भी फोटो गुम नहीं होगा, टेंशन नहीं लीजिए। दो चार दोस्त हमसे ये भी पूछ रहे थे कि सर अगर मान लीजिए हम डिपार्टमेंट में चले गए, ज्वाइनिंग कर लिए, अगर बाहर का एग्ज़ाम देना चाहें तो क्या प्रोसीजर है? तो देखिए, बाहर के कोई भी एग्ज़ाम अपने से मतलब जिस रैंक में जा रहे हैं, मान लीजिए कांस्टेबल रैंक में जा रही है, उससे ऊपर वाले किसी भी रैंक में फॉर्म भरते हैं तो आप भर सकते हैं। उसके लिए आपको एनओसी लेना पड़ेगा। सिंपल सी बात है, आप जब फॉर्म भरेंगे तो उसके पास एक रिसीविंग मिल जाएगा फॉर्म भरते समय। उस रिसीविंग के साथ एक एप्लीकेशन लिखना है कि श्रीमान मुझे इस एग्ज़ाम का मतलब जिस पोस्ट में मैं हूँ इस पोस्ट से ज़्यादा हाईएस्ट रैंक वाले एग्ज़ाम का फॉर्म भरना है, इसके लिए एक एनओसी देने की कृपा करें। आप जिस बटालियन में जाएंगे वहाँ पे आपको बता दिया जाएगा कि कैसे अब मतलब एनओसी के लिए एप्लीकेशन लिखा जाता है, और उसके बाद आप एनओसी दे के परमिशन एकदम नॉर्मली टाइप से मिल जाता है। एक मतलब हो ये हो सकता है कि आप training में रहेंगे तो नहीं दे, training के समय मुझे कंफर्म नहीं है, लेकिन training के बाद मैं खुद लिया हूँ, मैं मैं हायर एजुकेशन के लिए भी एनओसी लिया हूँ और फॉर्म भरने के लिए अभी नहीं लिया हूँ, लेकिन बहुत जल्द दो से तीन महीने के अंदर मैं लेने वाला हूँ। मेरे बहुत सारे दोस्त हैं जो लिए हुए हैं, मैं देखा हूँ एप्लीकेशन कैसे लिखा था, उसका भी एक्सपीरियंस मुझे है, तो इसलिए आप टेंशन नहीं लीजिए। हायर एजुकेशन के लिए भी अगर देखिए एक और बात बता, मान लीजिए बहुत सारे दोस्त इंटर पास हूँ, मतलब बारहवीं पास हूँ, हायर एजुकेशन के लिए क्या करना पड़ेगा? क्या अगर departmental exam होता है तो उसमें हायर एजुकेशन ज़रूरी है या इंटर पर भी काम हो जाता है? तो देखिए इंटर पर कोई काम नहीं होता है आज के समय में, हायर एजुकेशन आपको चाहिए ही चाहिए। अब हायर एजुकेशन के लिए भी एनओसी लेना पड़ता है, बिना एनओसी का हायर एजुकेशन आपका काम नहीं आएगा। कोई दोस्त है कि मान लीजिए एक दोस्त बोल रहे थे कि सर मैं बीए दो पार्ट कर लिया हूँ, मतलब फर्स्ट और सेकंड कर लिया हूँ, थर्ड पार्ट अभी नहीं कर पाई हूँ, लेकिन जा रहा हूँ, तो क्या मैं थर्ड पार्ट आने के बाद बीच में छुट्टी लेके आके दे सकता हूँ? तो देखिए अगर मान लीजिए अगर थर्ड पार्ट का एग्ज़ाम दे भी देती हैं तो आपका मान्य नहीं रहेगा, क्योंकि सभी को पता है कि कॉलेज में चाहे स्कूल में जब तक 75 परसेंट अटेंडेंस नहीं बनता है तब तक आपका फॉर्म नहीं भराता है। ये अलग बात है कि हम कभी कॉलेज नहीं जाते हैं, कॉलेज नहीं ले जाने के बाद भी वो हमसे फ़ी ले लेता है और 75 परसेंट मार्क्स मतलब अटेंडेंस लगाने के बाद ही मेरा फॉर्म भरवाता है एग्जाम देने के लिए। तो मान लीजिए कि आप तो training सेंटर में रहेंगी, इधर सेवेंटी फाइव परसेंट आपका अटेंडेंस भी बना देगा, तो आ, हो सकता है चार सौ बीस के केस में आप अंदर भी चले जाएँ, आपका पूरा डॉक्यूमेंट सीज हो सकता है और नौकरी भी जा सकती है। तो इसलिए ज़्यादा ज़रूरी है। देखिए अगर दो पार्ट दे दिए तो उसका वैल्यू ख़त्म, उसको मारिए गोली। अब इसके बाद से जब आप जाइए training ख़त्म कीजिए, उसके बाद एनओसी लीजिए हायर एजुकेशन के लिए, और डिस्टेंट डिस्टेंस मोड या ओपन यूनिवर्सिटी से। एक दोस्त हमको ये भी बोल रहे थे कि सर क्या हम बारहवीं पास के बाद हम डिस्टेंस मोड में इग्नू से ले ले या डिस्टेंस मोड से, तो हमको तो शायद पता नहीं है, हम तो डिस्टेंस और इग्नू तो एक ही है, इग्नू भी तो डिस्टेंस मोड से ही कराती है।
इग्नू का मतलब क्या है? Indira Gandhi national open university. तो ओपन यूनिवर्सिटी मतलब ही डिस्टेंस, मतलब खुला विश्वविद्यालय है। हम कभी आपके कॉलेज में गए नहीं हैं, लेकिन हम एग्जाम देने की परमिशन चाहते हैं, परमिशन लेके एग्जाम दे देते हैं। हम अपना जहाँ हैं वहाँ पढ़ाई करते हैं, बस यही तो है। मतलब डिस्टेंस, वही डिस्टेंस और ओपन मेरी समझ से। बाकी अगर आप लोगों को लगता है कि अलग है तो थोड़ा मुझे कमेंट करके बताइएगा, क्योंकि हमको तो यही जानते हैं कि दोनों एक ही सेम है। तो आप डिस्टेंस मोड से ही आपको आगे की पढ़ाई हायर एजुकेशन लेनी पड़ेगी। अगर बिना हायर एजुकेशन का आप departmental exam नहीं दे सकते हैं। एक दो चार दोस्त हमसे ये भी पूछे थे कि सर departmental exam के बारे में कुछ बताइए। मैं मोटा मोटी थोड़ा सा बता देता हूँ। डिपार्टमेंटल देखिए, आपका जब सर्विस चार साल हो जाएगा, ज्वाइनिंग के बाद चार साल इंक्लूड training होता है, training एक साल और तीन साल और चार साल के बाद आप S I L D C, S I मतलब सब इंस्पेक्टर एल डी सी का फॉर्म भर सकते हैं। और आपका जब मान लीजिए कि निकल गए, एस आई बन गए, तो S I L D C मतलब एस आई बन गए हैं, उसके बाद फिर चार साल के बाद आप असिस्टेंट कमांडेंट के लिए एग्जाम दे सकते हैं। उसके दोनों के लिए आपको क्वालिफिकेशन बी ए फाइनल चाहिए, किसी भी सब्जेक्ट से हो मतलब नहीं है, और पास हो, ये नहीं फर्स्ट डिवीजन सेकंड डिवीजन मतलब नहीं है, सिर्फ पास होना चाहिए। पास हैं तो आप एलिजिबल हैं मतलब एल डी सी देने के लिए, दोनों एल डी सी मतलब डिपार्टमेंटल में मतलब S I L D C या ए सी एल डी सी दोनों आप दे सकते हैं। इसके लिए मैं एक मतलब डेडिकेटेड वीडियो बनाऊंगा। अगर आप लोग चाहते हैं कि इसके लिए डेडिकेटेड वीडियो चाहिए तो आप मेरे को कमेंट बन मतलब कमेंट करके बताइए, मैं टोटल क्या उसका एग्ज़ाम शेड्यूल कैसे रहता है और एग्ज़ाम में क्या क्या होता है, एग्ज़ाम में क्या क्या पूछता है, उसके लिए मैं एक अलग से वीडियो बना दूंगा। आप लोग सजेशन करेंगे तो हम ज़रूर करेंगे। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही है। मैं आशा करता हूँ कि आप लोग आज है उन्नीस तारीख, उन्नीस तारीख को आप लोग बहुत सारे या तो ट्रेन में होंगे, मतलब रास्ते में होंगे, या बहुत सारे, मुझे तो लगभग बहुत सारे दोस्तों का फ़ोन भी आया कि सर मैंने तो ज्वाइन कर लिया, मैं सोलह के शाम को ज्वाइन किया सर, मैं सत्रह को शाम को ज्वाइन किया। कुछ आदमी का कन्फ्यूजन है कि सर मैं तो सत्रह को ज्वाइन कर लिया हूँ, क्या सत्रह से पेमेंट बनेगी? अरे सर मेरे वीडियो में वीडियो बना हुआ है, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स से ही वीडियो निकालिए और देखिए पूरा वीडियो बना हुआ है, ये कब से पेमेंट शुरू होगी, कब मिलेगी, आपका अकाउंट नंबर की कौन सा चाहिए, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पूरा वीडियो डाल दूंगा, आप वीडियो देख के। चलिए ठीक है, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए ताकि मैं वीडियो डालूँ तो आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। और, और मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोग training सेंटर से जब भी निकलेंगे एक ट्रेन सोल्जर बनकर निकलेंगे। चलिए ठीक है, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, बाय बाय, जय हिंद।